चलो अब नेक्स्ट पैसेज देखें। एक पैसेज तो हो गया हमारा कंप्लीट इस सेट का, अब नेक्स्ट पैसेज है। अच्छा, जो बच्चे यूट्यूब पर पढ़ रहे हैं उनके लिए एक बार मैं पूरा पैसेज दिखा देता हूँ, ठीक है। एप्लीकेशन पर तो हमारा सारा सेट, सारे पेजेस मौजूद हैं ही, ठीक है। ये रहे तुम्हारे ऑप्शंस। अच्छा, पैसेज इंटरेस्टिंग है ये भी, पहले वाले की तरह से इजी पैसेज आए हैं इसके दोनों। <clears throat> देखो ये इसके सारे ऑप्शंस हो गए, ठीक है। तो चलो अब इसे अटेम्प्ट करना शुरू करते हैं। देखो ध्यान से समझो, पैसेज इंटरेस्टिंग है और इसमें एक ऐसे पर्सन की बात हुई है जो हमारे मोस्टली सभी के घरों में होता है, जो चीज़ें फालतू में इकट्ठी करता रहता है ये सोच करके कि बाद में काम आएंगी, ठीक है। <laughs> तो बाद में मुझे बताना भी कि तुम्हारे घर में कौन ऐसा है, ठीक। खैर चलो, तो पैसेज है, पैसेज स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखो। पीपल टेंड टू पोजेशंस, लोग क्या आ, लोग होते हैं आदी होते हैं किसी चीज़ के। टेंड टू, टेंड के बाद टू फिक्स होती है एक, तो ये बात याद रखना। इसका मतलब होता है किसी चीज़ की तरफ झुकाव रखना या किसी चीज़ की आदत होना। तो लोगों की आदत होती है पोजेशंस को, मतलब अपने अधिकार में कोई चीज़ें रखने की उनकी आदत होती है, ठीक है। अपनी पोजेशंस को कभी कभी without being aware of doing so, कभी कभी उन्हें इस चीज़ का पता भी नहीं होता, लेकिन उन्हें चीज़ें इकट्ठी करने की आदत होती है। पोजेशंस का मतलब जो उनके हक की कोई चीज़ें हैं उन्हें इकट्ठी करने की उनकी आदत रहती है, ठीक। इंडीड, निश्चित तौर पर, they get a surprise when they find something useful, उन्हें कई बार सरप्राइज भी फील होता है, उन्हें कई बार सरप्राइज भी महसूस होता है, उन्हें बहुत अच्छा भी लगता है कई बार जब उन्हें कुछ यूज़फुल चीज़ मिल जाती है। ऐसा कई बार हो जाता है कि भाई आपने कोई चीज़ रखी थी और वो अब काम आ गई आपके, तो कई बार हाँ निश्चित रूप से, इंडीड का मतलब क्या होता है, निश्चित रूप से ये भी सच है कि उन्हें कई बार जो है आ, बहुत अच्छा फील होता है, कई बार अच्छा सरप्राइज भी सरप्राइज भी मिल जाता है आ, जब उन्हें कोई यूज़फुल चीज़ मिल जाती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो, हम यहाँ से शुरू करते हैं। पहला जो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन कहता है कि लोगों को आदत होती है चीज़ें इकट्ठी करने की। पोजेशंस का मतलब चीज़ें, उनके अधिकार की कोई चीज़ जो उनकी होती है, ऐसी कोई चीज़ इकट्ठी करने की उन्हें आदत होती है। अब देखो, इकट्ठी करने के लिए हमें क्या सेंस लेना है, ध्यान से देखना। उन्हें यूज से अलग हटा देना, डिस्कार्ड का मतलब होता है यूज से अलग कर देना, ये नहीं होगा आंसर, ठीक है। अमास का मतलब होता है किसी चीज़ को इकट्ठा करना, ठीक है, ये चल सकता है आंसर। मास का मतलब क्या होता है, मास भी किसी चीज़ को एकत्रित करना होता है, लेकिन ये वर्ब नहीं है, वर्ब है अमास, है ना। हमें चाहिए टू के बाद, टू के बाद आएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो हम यहाँ पर अमास और मास में से मास चुन सकते हैं, ठीक है। अमास हम चुनेंगे, मास नहीं चुन सकते। अब लूज होता है किसी चीज़ को खो देना, तो ये भी आंसर नहीं होगा। अब अमास और मास बचा, इसमें से हम अमास चुनते हैं, ठीक है। मास का मतलब बड़े लेवल पर है ना, इकट्ठे करना चीज़ें, लेकिन वो नाउन के लेवल पर या एडजेक्टिव के लेवल पर जाता है। अमास जो होता है ये वर्ब होती है।
समझ गए? तो हम यहाँ पर चुनेंगे क्या? People tend to amass possessions, लोगों को चीज़ें इकट्ठी करने की आदत होती है, उनका झुकाव चीज़ें इकट्ठी करने की तरफ रहता है। टेंड टू का मतलब झुकाव होना। Sometimes without being aware of doing so, कभी कभी उन्हें इस बात का पता भी नहीं होता लेकिन वो चीज़ें इकट्ठी कर लेते हैं, ठीक है। कभी कभी उन्हें अंदाज़ा नहीं होता, वो चीज़ इधर डाल दी उधर डाल दी, वो बस पड़ी हुई है सालों तक, ये चीज़ है। तो उन्हें पता नहीं होता कई बार इस चीज़ का, लेकिन इकट्ठी करने की आदत है। इंडीड, निश्चित तौर पर उन्हें कई बार बहुत अच्छा सरप्राइज भी मिलता है जब उन्हें कुछ चीज़ काम की मिल जाती है, ठीक है। इकट्ठी तो कर रखी है उन्होंने चीज़ें, लेकिन उसमें से कुछ काम का मिल जाए तो उन्हें बहुत अच्छा सरप्राइज सरप्राइज भी मिलता है। तो अच्छे के सेंस में हम क्या ले सकते हैं यहाँ पर? फ्रस्ट्रेटिंग, परेशान करने वाला नहीं। जब यूज़फुल मिलेगी कोई चीज़ तो फिर परेशान करने वाली चीज़ थोड़ी होगी। डिस्गस्टिंग, बकवास नहीं। प्लेजेंट, सुखद या बहुत अच्छी हो सकता है। स्टनिंग, चौंका देने वाली नहीं, ऐसा नहीं है। सरप्राइज तो चौंका देने वाला वर्ड रख ही दिया हमने, तो यहाँ पर हम प्लेजेंट चुनेंगे। बात समझ में आई? तो उन्हें कई बार बहुत ही अच्छा सरप्राइज मिल जाता है जब उन्हें अपनी उन चीज़ों में से कुछ यूज़फुल चीज़ मिल जाती है, ठीक। आगे देखते हैं। Those who never have to those who never have to change change house, ऐसे लोग जिन्हें uh, कभी अपना घर बदलना नहीं पड़ता। बिकम कलेक्टर्स ऑफ क्लटर, वो जो है कूड़े कचरे के, क्लटर का मतलब लिख लो कूड़ा कचरा, वो कूड़े कचरे के कलेक्टर बन जाते हैं। कलेक्टर कैसे? किसी तरह के। अब कलेक्टर से पहले आपको आ, कोई एडजेक्टिव डालना है। कलेक्टर का मतलब इकट्ठा करने वाले, कूड़े कचरे को इकट्ठा करने वाले लोग वो बन जाते हैं। अब किस तरह के लोग होते हैं वो कूड़ा को कचरे को इकट्ठा करने वाले? क्या वो खुश होते हैं कूड़ा कचरा इकट्ठा करने में? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ऑर्गेनाइज्ड वे में वो इकट्ठा करते हैं कूड़ा, ऐसा भी नहीं है। पूरे क्रम से वो कूड़ा इकट्ठा करते हैं, ऐसा नहीं। कोई चीज़ कहीं भी डाल दी ऐसी ही पड़ी रहती है, ठीक है, ये भी नहीं होगा। इनडिस्क्रिमिनेट का मतलब जो अच्छे बुरे में अंतर नहीं करते, ये हो सकता है। और यूजलेस का मतलब बेकार कलेक्टर्स होते हैं, मतलब वो जो कलेक्टर्स हैं, वो जो लोग हैं वो बेकार हैं, ऐसा भी नहीं है। तो यहाँ पर आएगा इनडिस्क्रिमिनेट। इनडिस्क्रिमिनेट का अगर तुम मीनिंग लिखोगे तो मीनिंग क्या लिखोगे? किसी चीज़ में अंतर ना करना, किसी चीज़ में भेद ना करना, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या मीनिंग निकालेंगे इसका सेंटेंस में? Those who never have to change house become indiscriminate collectors of clutter. वो क्या बन जाते हैं? ऐसे कलेक्टर्स बन जाते हैं क्लटर के जो भेद नहीं करते चीज़ों में। मतलब एक चीज़ यहाँ डाल दी, एक चीज़ वहाँ डाल दी, वो अच्छी है बुरी है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस पड़ी है तो पड़ी है, ठीक है। कुछ लोग जो होते हैं कार्टन्स भी इकट्ठे कर लेते हैं, गत्ते के डिब्बे जो होते हैं प्रोडक्ट्स के, वो इकट्ठे करके रखे रखते हैं, बस ये सोचते हैं कि काम आ जाएंगे कभी, और वो बस कूड़ा क्लटर घर में इकट्ठा होता रहता है, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। They leave objects in drawers, वे क्या करते हैं? वे ड्रोर्स में, ड्रोर्स मतलब जो आपकी दराज वगैरह होती है, कबर्ड अलमारियाँ होती है, एटिक्स जो छत के ऊपर का रहने का थोड़ा हिस्सा होता है या सामान रखने का थोड़ा हिस्सा होता है, एटिक्स में, दराज में, कबर्ड में वो सालों तक चीज़ें छोड़ देते हैं। समझ में आया? दे लीव ऑब्जेक्ट्स। अब यहाँ पर किसी तरह के ऑब्जेक्ट्स हैं, वे चीज़ों को छोड़ देते हैं। ऑब्जेक्ट का मतलब चीज़ें, दराज में छोड़ देते हैं, कबर्ड में छोड़ देते हैं, एटिक्स में छोड़ देते हैं सालों के लिए, मतलब पड़ी है तो बस पड़ी है। तो यहाँ पर देखो 79 में किस तरह के ऑब्जेक्ट्स को छोड़ देते हैं, क्या आएगा? वे यूज़फुल ऑब्जेक्ट्स को छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि भाई यूज़फुल चीज़ें हैं और उन्होंने ऐसे ही डाल रखी हैं, ये नहीं होगा। अनहोली अपवित्र चीज़ों को छोड़ देते हैं, ऐसा भी नहीं होगा। और अनडिजर्विंग चीज़ों को छोड़ देते हैं, अनडिजर्विंग मतलब जिसको तुम डिजर्व ही नहीं करते, जिसका तुम पर हक ही नहीं है, है ना, जिसका तो जिसके तुम हकदार नहीं हो, ऐसा भी नहीं है। अनवांटेड, अनवांटेड का मतलब जिस जो तुम्हें शायद नहीं चाहिए, ठीक है, मतलब अनचाही कोई भी चीज़ है तुम उसे ऐसे ही छोड़ देते हो, तो ये आंसर हो सकता है यहाँ पर। तो वो क्या करते हैं, वो अनवांटेड चीज़ों को, अनवांटेड ऑब्जेक्ट्स को तुम्हें चाहिए नहीं अभी, तुम्हें क्या है मन में कि यार मुझे अभी नहीं चाहिए इसको, इसमें दराज में डाल देता हूँ, इसको अलमारी में डाल देता हूँ, और वो सालों तक वहीं पड़ी रहती है। तो कोई ऐसी चीज़ जो तुम्हें नहीं चाहिए होती है उस टाइम, तो तुम उसे ऐसे ही डाल देते हो। ये वाली फ्लुएंसी यहाँ पर है, ठीक। दे बिलीव, वे वास्तव में इस बात को महसूस करते हैं या इस बात को मानते हैं that they may need those very things, कि उन्हें वही चीज़ वन डे, एक दिन ज़रूर चाहिए होगी, शायद उन्हें एक दिन उस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए, है ना। तुम्हारे घर के बड़े ये ज़रूर कहते होंगे कि चीज़ें इकट्ठी करते रहते हैं और फिर कहते हैं क्या पता कहीं कहीं ज़रूरत पड़ जाए। ये चीज़ जो बोलते हैं तो ये वही सेंटेंस है, उन्हें अंदर से गहराई से उन्हें ये विश्वास होता है कि कभी ना कभी काम आई जाएगी ये चीज़, ठीक है। तो वे पूरे मन से, पूरी गहराई से इस चीज़ को मानते हैं, यहाँ पर पूरी मन से या पूरे गहराई से, इस तरह का सेंस है कुछ। अब देखो एट्टी में हम ऑप्शन ढूंढते हैं क्या हो सकता है आंसर। अर्नेस्टली का मतलब होता है पूरे मन से, पूरे दिल से, है ना, तो ये आंसर हो सकता है। क्वाइटली का मतलब चुपचाप ये मानते हैं, नहीं। साइलेंटली ये भी चुपचाप हो गया, नहीं। वेगली का मतलब अस्पष्ट रूप से, ये भी नहीं होगा। तो ये तो तीनों अप्रोप्रिएट बैठ ही नहीं रहे हैं, आंसर हमारा पहला ही है, ठीक है। तो वे ईमानदारी से, वे पूरे मन से इस बात को मानते हैं, ये वे पूरे अपने अस्तित्व की गहराई से इस बात को महसूस करते हैं कि उन्हें ये चीज़ एक ना एक दिन काम आ जाएगी, है ना, ये वाला सेंटेंस है। बट लेकिन कलेक्टिंग एज अ हॉबी, लेकिन चीज़ों को इकट्ठा करना एक हॉबी के रूप में, किस तरह की हॉबी के रूप में, is quite different as well as advantageous. Hobby के रूप में किसी चीज़ को इकट्ठा करना ये थोड़ा अलग चीज़ है, आदत के रूप में किसी चीज़ को इकट्ठा करना ये अलग चीज़ है, एज वेल एज, और उसी प्रकार से एडवांटेजियस मतलब लाभकारी भी है। अब लाभकारी होगा तो किस तरह की हॉबी होगी, इस चीज़ को सोचो, ध्यान से देखो। ग्रेव का मतलब कब्र भी होता है, कोई गंभीर चिंता वाला सेंस होता है, वहां पर भी ग्रेव आता है, जैसे ग्रेव कंसर्न तुमने फ्रेज सुना होगा, तो यहाँ पर ये तो नहीं आएगा। सीरियस का मतलब तुम जानते ही हो, फ्राइवोलस होता है महत्वहीन, तुच्छ जिसे हम कहते हैं, है ना, महत्वहीन। और सोलम का मतलब होता है गंभीर सिचुएशन, ठीक है। तो ये दोनों वर्ड भी नहीं होंगे, तो आपका यहाँ पर वर्ड बचता है सीरियस। तो एक सीरियस हॉबी के रूप में, एक गहरी हॉबी के रूप में जब आप एक आदतन कोई काम करते हैं, तो क्या होता है? तो ये चीज़ थोड़ी अलग हो जाती है है ना? Collecting as a serious hobby, एक सीरियस हॉबी के रूप में जब आप एक सीरियस हॉबी बनाते हैं, एक आदत बनाते हैं कि हाँ मुझे इस तरह की चीज़ें इकट्ठी करनी है, तो वो चीज़ जो है थोड़ी अलग है और वो थोड़ी लाभकारी भी है, ठीक है। इट रिलैक्सेशन, ये आपको रिलैक्सेशन देती है, ये आपको आराम पहुंचाती है। For leisure hours, for leisure hours का मतलब आ, खाली समय के लिए, ठीक है। लेजर का मतलब खाली या आ, जब आप व्यस्त ना हो उस तरह के कह सकते हैं। लेजी से बना है ये वर्ड। खाली पल जब आपके पास होते हैं, खाली समय जब आपके पास होता है, तो उसमें आपको ये रिलैक्सेशन देता है। One do not need to go out, एक आदमी को बाहर नहीं जाना पड़ता, एक आदमी को कभी बाहर नहीं जाना पड़ता इन सर्च ऑफ एंटरटेनमेंट। यहाँ पर फ्लुएंसी इन की है, देखेंगे हम यहाँ पर ऑप्शन में इन होगा क्या, वो उसे बाहर नहीं जाना पड़ता किसकी सर्च में, एंटरटेनमेंट की सर्च में, है ना, मौज मौज मस्ती की सर्च में उसे बाहर नहीं जाना पड़ता। तो मे का सेंस है तो इनकी यहाँ पर फ्लुएंसी है, हम देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर इन है या नहीं, ठीक है। और इससे भी पहले हमारे पास एक 82 ऑप्शन है, ये कहता है कि ये रिलैक्सेशन देता है, ये रिलैक्सेशन प्रोवाइड कराता है हमें, ये रिलैक्सेशन देता है। तो यहाँ पर सेंस है, देखते हैं क्या आएगा 82 में। 82 में ये हमारी हेल्प करता है, नहीं, ठीक है। आ, ये हमें रिलैक्सेशन देता है, गिव हो सकता है, ये हमें रिलैक्सेशन देता है, प्रोवाइड हो सकता है, ये हमें रिलैक्सेशन प्रमोट करता है, नहीं, ये नहीं होगा। अब गिव और प्रोवाइड में से आपका आंसर प्रोवाइड होगा। बच्चे कहेंगे सर देने का सेंस है तो गिव क्यों नहीं आया, तो देखो ध्यान रखना आपको रिलैक्सेशन देने के सेंस में प्रोवाइड वर्ड आना चाहिए, ये फ्लुएंसी होती है सेंटेंस की, इट प्रोवाइड्स रिलैक्सेशन, है ना, ये ध्यान रखना। तो it provides relaxation for leisure hours, ये खाली समय में आपको रिलैक्सेशन देता है और इसके इसके साथ साथ एक आदमी को या किसी आदमी को बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ती एंटरटेनमेंट की खोज में। तो मे का सेंस है 83 में। अब 83 में देखो हमारे पास क्या है, इन है क्या, सीधा सीधा आंसर लगाओ। इन हमारे पास मे का सेंस दे रहा है कि इसकी खोज में हम क्या करते हैं, हमें बाहर नहीं जाना पड़ता। आगे देखो क्या कहता है, मोर ओवर इसके अलावा one gets to meet collectors, एक आदमी जो होता है अपने ही जैसे कई कलेक्टर्स से मिलता है, मतलब जो इकट्ठा करते हैं चीज़ों को उनसे ही मिलता है। जब उसकी आदत उस तरह की होती है ना कि मुझे चीज़ें इकट्ठी करनी है, जैसे कुछ लोगों की सिक्के इकट्ठे करने की आदत होती है, पुराने से पुराना नए से नया, एक जो यूनिक सिक्के होते हैं उसकी आदत होती है इकट्ठी करने की, कुछ को एंटीक चीज़ें इकट्ठी करने की आदत होती है, तो वो क्या करते हैं फिर उसी तरह के लोगों से भी मिलते हैं। ऐसे बहुत लोग होते हैं जिन्हें चीज़ें इकट्ठी करने की आदत है खास तौर पर, है ना। तो आ, वो कई कलेक्टर्स, कई दूसरे कलेक्टर्स से भी मिलते हैं, ठीक है। और इस तरह से सो वंस ऑफ फ्रेंड्स ग्रोज, इस तरह से आपका फ्रेंड सर्कल ग्रो होने लगता है, इस तरह से उस व्यक्ति का फ्रेंड सर्कल ग्रो होने लगता है। तो पहले तो हम यहाँ देखते हैं उसे कई इस तरह के कलेक्टर्स मिलते हैं। जब वो इसे आदत बनाता है कि मुझे इस तरह की चीज़ें चाहिए तो उसे कई कलेक्टर्स मिलते हैं।
तो न्यूमरस इंसानों के सेंस में खूब अच्छे से यूज़ होगा, कई अनेकों, है ना। वेरियस का मतलब भिन्न होता है, वेरियस का मतलब भिन्न है, यहाँ पर ये सेंस नहीं आएगा। बिग का मतलब बड़ा और नाइस का मतलब अच्छा, तो ये तो सेंस नहीं है, आपको आंसर लगाना होगा न्यूमरस। वेरियस की फ्लुएंसी आपको लग सकती है, लेकिन भिन्न चीज़ें के सेंस में लगता है। इंसानों के सेंस में जनरली हमें न्यूमरस लगाना चाहिए, कई कई इंसानों, कई तरह के कलेक्टर्स जब उसे मिलते हैं, है ना। तो न्यूमरस कलेक्टर्स उसे मिलते हैं और इसी तरह से उसका, उस व्यक्ति का फ्रेंड सर्कल ग्रो होने लगता है। फ्रेंड सर्कल तुम जानते हो, यहाँ पर हमें फ्रेंड सर्कल वाला वर्ड कोई चाहिए, मतलब उसका जो ग्रुप होता है, फ्रेंड्स का ग्रुप होता है, उससे रिलेटेड कोई वर्ड चाहिए। तो देखो 85 में हम कैसे फिल कर सकते हैं इसको। हमारे पास फ्रेंड की क्वांटिटी ग्रो होने लगती है, नहीं। फ्रेंड का एरिया ग्रो होने लगता है, नहीं। फ्रेंड का प्रभाव ग्रो होने लगता है, नहीं। फ्रेंड का सर्कल ग्रो होने लगता है, हाँ। बात समझ में आई? तो फ्रेंड सर्कल होता है। इस तरह से उस व्यक्ति का फ्रेंड सर्कल ग्रो होने लगता है, समझ गए? तो इसी के साथ में आपका ये वाला पैसेज भी फिनिश होता है और इसी पैसेज के साथ इस सेट के cloze test भी फिनिश होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट जो पैसेज होगा हमारा नेक्स्ट सेट का होगा, ठीक। तो इसके लिए इतना ही रखते हैं। अब कल को देखते हैं नेक्स्ट क्लास में, है ना, क्या करना है हमें।